अरिहंत देव को नित्य नमो, जिनके वचनाम्बुधि मंथन से निकला यह ज्ञानामृत सुमधुर, तुम पियो इसे मन अंजलि से। यह सूक्ति सुधा निर्झरणी है, परमानंदामृत भर देगा। आत्मा को परम सौख्य देकर यह सिद्धि धाम में धर देगा। भव्यात्माओं, आप श्रवण कर रहे हैं ज्ञानामृत ग्रंथ और इसके विषय में पूज्य ज्ञानमती माता जी ने कहा है कि यह सूक्ति सुधा निर्झरणी है, यानी सूक्तियों के का अमृत जिसके अंदर भरा हुआ है, यानी अनेक ग्रंथों के सार को निकाल निकाल करके पूज्य ज्ञानमती माता जी ने विशेष रूप से सार रूप में इसके अंदर जो सूक्तियों का अमृत भरा है उसी की निर्झरणी गंगा प्रवाहित हो रही है। तो आपने तो एक एक अध्याय का और पूरे तीन ग्रंथों का ही स्वाध्याय कर लिया। बहुत जल्दी आपके सामने ज्ञानामृत का चौथा भाग भी आ जाएगा। तीसरे तीन ग्रंथों को तो आपने पूज्य गणनी ज्ञानमती माता जी के अमृत महोत्सव वर्ष में स्वाध्याय कर लिया है। मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि आप सब लोगों ने, पुरुषों ने भी, महिलाओं ने भी, सबने मिलकर के और ज्ञानामृत ग्रंथ के तीनों भागों का सूक्ष्मता से अध्ययन किया है। तभी आपने इक्यासी प्रश्नों की प्रश्नावली को भर करके भेजा है और आठ अक्टूबर शरद पूर्णिमा के अवसर पर आप लोगों को सम्मानित भी किया जाएगा, क्योंकि आपने इतने दिन तक ज्ञान की आराधना की है, ज्ञान का अमृत अपने अंदर भरा है। तो मेरे सामने ज्ञानामृत ग्रंथ का भाग दो है और इसके अनेक विषयों से हम आपको परिचित भी करा चुके हैं। अब आज मैं आपको बताऊंगी इसमें वर्णित सर्वज्ञ के ज्ञान का महात्म्य। सर्वज्ञ माने सर्वम जानाति इति सर्वज्ञः, जिन्होंने चार घातिया कर्मों का नाश करके अरहंत अवस्था प्राप्त कर ली, जिनको केवल ज्ञान हो गया, तीनों कालों के समस्त बातों को जिन्होंने सूक्ष्मता से जान लिया है, ऐसे भगवान को, सच्चे आप्त को सर्वज्ञ संज्ञा प्रदान की है जैन ग्रंथों में। तो सर्वज्ञ के ज्ञान की महिमा आपको जानना है कि जिनका अतीन्द्रिय सुख है, इंद्रियों से उत्पन्न नहीं हुआ है, शाश्वत काल तक, अनंत काल तक जो आत्मा के सुख में निमग्न हो गए हैं, ऐसे सर्वज्ञ भगवान, चाहे वो अरहंत रूप में है, चाहे सिद्ध भगवान के रूप में। बस ये है कि सिद्ध भगवान सिद्ध शिला पर विराजमान है, उनकी दिव्य ध्वनि नहीं खिरती, लेकिन अरहंत भगवान की दिव्य ध्वनि खिरती है। उन्हीं की दिव्य ध्वनि के आधार पर आज आपको ग्रंथ दिख रहे हैं। भगवान महावीर ने राजगृही के विपुलाचल पर्वत पर समोसरण के मध्य विराजित होकर के जो श्रावण कृष्णा प्रतिपदा के दिन अपनी दिव्य देशना खिराई और गौतम गणधर नाम के गणधर स्वामी ने प्रमुख शिष्य बन करके भगवान महावीर की वाणी को सुन करके द्वादशांग के रूप में उसे निबद्ध किया है। आज के आधार पर राजा श्रेणिक ने कहते हैं कि राजा श्रेणिक ने उस समोसरण में जाकर के प्रमुख श्रोता के रूप में समोसरण में स्थान प्राप्त किया और साठ हजार प्रश्न किए, एक दो नहीं, साठ हजार प्रश्न किए और उनके प्रश्नों के आधार पर ही भगवान महावीर की दिव्य ध्वनि खिरती गई। गौतम गणधर सबको बताते गए तो उस द्वादशांग वाणी से अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। और आज दिगंबर जैन शासन के अनुसार कोई भी अंग और पूर्व के ग्रंथ उपलब्ध नहीं है। अंग और पूर्व के अंश रूप में जो ग्रंथ उपलब्ध हैं वे चार अनुयोगों में निबद्ध हैं। चारों अनुयोगों के ग्रंथों का आप स्वाध्याय कीजिए और इस ज्ञानामृत में तो चारों ही अनुयोगों को पूज्य ज्ञानमती माता ने विभिन्न आलेखों के माध्यम से बिल्कुल समाविष्ट कर दिया है। तो आपको जानना है कि केवली भगवान का ज्ञान कैसा है। तक्कालिगेव सव्वे सदसभूदायि पज्जयातासिम वट्टन्ते ते नाणे विशेष दो दव्वजादीणम। यानी उन प्रसिद्ध द्रव्य समूहों की समस्त वर्तमान भूत भविष्यत पर्याय तात्कालिक, बिल्कुल जैसे हाथ पर आंवला रखा है, आंवले की हर कली का अपने को ज्ञान हो जाता है, ऐसे एकदम तात्कालिक प्रतिभास के समान हर द्रव्य की हर पर्याय को जो जान लेते हैं, जिनका ज्ञान जान लेता है, वह सर्वज्ञ का ज्ञान कहलाता है, अर्थात वह केवल ज्ञान कहलाता है। तो उस केवल ज्ञान के अंदर सब कुछ, सारी पर्यायें झलकने लगती हैं। आप इस समय क्या सोच रहे हैं, क्या चिंतन कर रहे हैं, सब कुछ सर्वज्ञ के ज्ञान में झलक जाता है, बिल्कुल तुरंत के तात्कालिक के समान।
हमारे और सर्वज्ञ के ज्ञान में यही तो अंतर है कि सर्वज्ञ का ज्ञान तीनों काल की समस्त वस्तुओं को तुरंत जान लेता है एक सेकंड के अंदर, और अपने ज्ञान में अपना ज्ञान परोक्ष है, मति और शुद्ध ज्ञान है। अपन जो है अपनी पीठ पर ही क्या है यही नहीं जान पाते हैं। तो ये ज्ञान परोक्ष ज्ञान कहलाता है। ये इसके अंदर इंद्रियों की सहायता होती है, और इंद्रियां आंख है, सामने की चीज़ को जानती है, पीछे की चीज़ को नहीं जान पाती। लेकिन भगवान का ज्ञान सब कुछ जान लेता है। तो इस महिमाशाली ज्ञान को प्राप्त करने के लिए ही हमारा संपूर्ण पुरुषार्थ है। यानी मति शुद्ध ज्ञान को प्राप्त करके हम सबको भी भावना भाना है कि हमें भी एक दिन केवल ज्ञान की प्राप्ति हो। ऐसे केवल ज्ञान को धारण करने वाले भगवान महावीर की स्तुति करते हुए श्री गौतम स्वामी ने कहा है, यः सर्वाणि चराचराणि विधिवत् द्रव्याणि तेषां गुणान् पर्यायानपि भूत भावि भवतः सर्वान् सदा सर्वदा जानीते युगपत् प्रतिक्षणमतः सर्वज्ञ इत्युच्यते सर्वज्ञाय जिनेश्वराय महते वीराय तस्मै नमः। यानी केवल ज्ञान को प्राप्त करने वाले सर्वज्ञ अवस्था को प्राप्त भगवान महावीर को नमस्कार करते हुए वीर भक्ति के अंदर गौतम स्वामी ने कहा है कि जो समस्त चराचर द्रव्यों को और उनकी समस्त पर्यायों को, भूत भविष्यत और वर्तमान कालीन समस्त पर्यायों को जो युगपत एक साथ हर क्षण की पर्याय को जो जानते हैं, उनका नाम है सर्वज्ञ। ऐसे सर्वज्ञ जिनेश्वर भगवान महावीर को मेरा बारंबार नमस्कार हो। उन्होंने बहुत ही उपकार का स्मरण किया भगवान महावीर के लिए। यानी गौतम गणधर ने ये माना कि अब तक जो मेरा ज्ञान था वो सब मिथ्या ज्ञान था। भगवान महावीर के दर्शन करने के बाद ही मुझे सच्चा सम्यक दर्शन हुआ है। मैंने आत्मा के रहस्य को जाना और उसी क्षण उन्होंने दिगंबर अवस्था धारण करके और चार ज्ञान को प्राप्त कर लिया। उनकी योग्यता के आधार पर ही उन्हें गणधर का पद प्राप्त हो गया था। उन्होंने स्वयं बहुत सारी बातें कहा। सुदम्य आयुष संतो, अर्थात हे आयुष्मंतो, मैंने सुना है, भगवान महावीर के मुख से सुना है। आज ज्ञानमती माता जी क्या कर रही हैं? इन्हीं सब चीजों को देख करके वे आश्चर्यचकित हैं और कहती हैं कि चतुर्थ काल की साक्षात वाणी आज हमारे सामने मौजूद है। पूरे दिन ग्रंथों का आलोड़न किया करती हैं, कहाँ गौतम गणधर की वाणी है?
कहाँ गौतम गणधर की वाणी को साक्षात अपना करके आचार्यों ने उसका विश्लेषण किया है, उन्हीं को संकलित करके उन्होंने गौतम गणधर वाणी बनाई। छोटी सी पुस्तक है गौतम गणधर वाणी, जिसके अंदर दस अध्याय हैं। आप रोज उसको पढ़िए तत्वार्थ सूत्र की तरह से। प्राकृत में भी है और हिंदी में भी है। आपको प्राकृत कठिन लगे तो हिंदी में पढ़ लीजिए, क्योंकि उसका पद्यानुवाद करके बहुत सरल रूप में ज्ञानमती माता ने दिया है। और भी उसमें तीसरा हिंदी में अर्थ भी दिया हुआ है अलग से। तो तीन तरह से उस गौतम गणधर वाणी को एक्सप्लेन किया गया है, वर्णित किया गया है। आप उसको जरूर पढ़िए, जम्बूदीप हस्तिनापुर से मंगा करके छोटी सी पुस्तक। और उन दस अध्यायों को जिस दिन आपने पढ़ लिया, समझो आपने एक हजार उपवास का फल प्राप्त कर लिया। पूज्य ज्ञानमती माता ने दूसरा भी ग्रंथ लिखा है, गौतम गणधर वाणी के दसों अध्यायों का विश्लेषण करके मोटा सा ग्रंथ बना दिया। उसका स्वाध्याय कीजिए, आपको इतना आनंद आएगा कि ज्ञान के समान संसार के अंदर कोई अमृत नहीं है। ज्ञान समान न आन जगत में सुख को कारण, यह परमामृत जन्म जरामृत रोग निवारण। जन्म जरा मरण का रोग जो इस जीव के अनादिकाल से लगा हुआ है, उस रोग का निवारण करने वाला, उस रोग को शांत करने वाले हैं। यदि उस रोग को नष्ट करने वाले हैं तो भगवान जिनेंद्र के वचन ही हैं, ज्ञान ही है। तो उन, उस ज्ञान को ग्रंथों के माध्यम से ही प्राप्त करते हैं। ज्ञान सबकी आत्मा में अनंत ज्ञान के रूप में भरा हुआ है, शक्ति रूप में, लेकिन उसको ग्रंथों के माध्यम से, गुरु के माध्यम से, विभिन्न माध्यमों से प्राप्त किया जाता है। इसके एक एक पाठ को आप पढ़िए, कोई छोटे पाठ हैं, कोई बड़े पाठ हैं। छोटे पाठों के अंदर भी बड़ा सार भरा हुआ है। मैंने इसी पाठ को देखा कि दो पन्ने का पाठ है, सर्वज्ञ के ज्ञान का महात्म्य, लेकिन इसके अंदर न जाने कितने ग्रंथों के माध्यम से माता जी ने सब उदाहरण दे रखे हैं। भगवान कुंद कुंद देव क्या कह रहे हैं सर्वज्ञ भगवान के ज्ञान के विषय में, तो उन्होंने कहा, जम तक कालियमिदरम जाणदि जुगुवम समंत दोसौवम अत्थम विचित्त विषमम तम नाणम खाइयम भणियम। क्षायिक ज्ञान कैसा होता है? जो अतीन्द्रिय है, एक साथ संपूर्ण आत्म प्रदेशों से वर्तमान भूत भविष्यत अनेक प्रकार के मूर्त अमूर्त चेतन अचेतन आदि विलक्षण जाति रूप संपूर्ण पदार्थों को जो जान लेता है, वे क्षायिक ज्ञान कहा जाता है। वही क्षायिक ज्ञान सर्वज्ञ भगवान के अंदर होता है। हम इस विशेषता को जान नहीं पाते हैं। अपने को छोटा सा ज्ञान मिल जाता है, अपन मद में बहुत फूल जाते हैं, आत्म तत्व को भूल जाते हैं। इसलिए एक मुक्तक के अंदर मैंने लिखा है कि भौतिकता की चकाचौंध में मानव निज को भूल गया है। भौतिकता की चकाचौंध में मानव निज को भूल गया है, दुनिया की झूठी माया और वैभव में ही फूल गया है। क्षण भंगुर लक्ष्मी की खातिर, क्षण भंगुर लक्ष्मी की खातिर मानवता भी आज रो रही। जीवन के हर सांसों में हिंसा अधर्म की बात हो रही। तो क्या करना है अपने को? हिंसा और अधर्म हर तरफ जहाँ देखो वहाँ हिंसा की बातें हो रही, अधर्म की बातें हो रही, आतंक का प्रचार प्रसार हो रहा है, अत्याचार अनाचार संसार के अंदर फैल रहा है। लोग दूसरों को कह रहे हैं लेकिन अपने ऊपर किसी का अनुशासन नहीं है। एक दूसरे को कष्ट दे करके धन कमाना चाहते हैं, न्यायपूर्वक धन कमाने की इच्छा ही नहीं है। लेकिन आप सोचिए कि यदि हमने कष्ट दे करके कुछ अर्जन भी कर लिया तो उसका सुख आप वास्तविक सुख नहीं ले सकते। तो आगे कहा, वीत राग मुनिगण की वाणी सुनकर अपनी प्यास बुझाओ। आत्मा की जो प्यास है, ज्ञान की प्यास ऐसे ही तो बुझानी है। वीत राग मुनिगण की वाणी सुनकर अपनी प्यास बुझाओ, त्याग और संयम की ज्योति अपने जीवन में चमकाओ, क्योंकि वीत रागता ही प्राणी के उन्नति की आधारशिला है। कथनी को करनी में बदलो, शुभ अवसर ये आज मिला है। कथनी को करनी में बदलो, शुभ अवसर ये आज मिला है। इसीलिए आपको ज्ञानमती माता जी ज्ञान का अमृत पिला रही हैं। गौतम गणधर की वाणी सुनिए, आप भी जानिए कि आज से 2570 साल पहले जिन भगवान महावीर ने विपुलाचल पर्वत के शिखर पर विराजमान होकर के हमें दिव्य देशना प्रदान की थी, गौतम गणधर भगवान का कितना उपकार है जो हमें अपनी वाणी के द्वारा बता रहे हैं कि मैंने स्वयं सुना है, श्रावक धर्म को सुना है, मुनि धर्म को सुना है, भगवान महावीर के साक्षात मुख से। ऐसे गौतम गणधर स्वामी के उपकार को हम जितना माने उतना ही कम है। आजकल तो ज्ञानमती माता जी और कुछ बोलती ही नहीं है। जब भी छोटा सा भी प्रवचन करती हैं गौतम गणधर की वाणी के लिए, बड़ा प्रवचन करती हैं गौतम गणधर की वाणी को। उनकी इच्छा है, उनके अंतरंग भावना है कि आप सब लोग गौतम गणधर के एक एक शब्द को हृदयंगम कीजिए, याद कर लीजिए, हर बच्चे को सुनाइए। और हर बच्चे को अगर आपने स्मरण कर लिया गौतम गणधर वाणी जो छोटी सी पुस्तक है, दस अध्याय है, उसको आप पढ़िए। उसमें द्वितीय अध्याय है कृति कर्म विधि।
बहुत छोटी सी बात है उसके अंदर, भगवान के दर्शन करने की विधि क्या है? आप बच्चों को भी रटा देंगे कि सिद्ध भक्ति कायोत्सर्गम करो में हम जो उसका पाठ है उसको आप जा कर के मंदिर में कैसे पढ़ें, हाथ जोड़ें, आप तीन आवर्त एक सिरोन्नति करें, पंचांग नमस्कार करें, उसकी विधि करके जब वो बालक पढ़ेगा मंदिर के अंदर, बालकों को तो जो रटा दो वही याद हो जाता है, टीवी के गाने याद हो जाते हैं, तो आपके द्वारा बताई गई क्या गौतम गणधर वाणी नहीं याद होगी? और जब वो दुख खो कम्मखो वो ही लाओ सुगई गमनम समाहि मरणम जिणगुण संपत्ति हो मध्यम, भगवान के समक्ष इस प्रकार से निवेदन करेगा, इस तरह से उच्चारण करेगा, तो निश्चित रूप से उसकी कर्म श्रृंखला कटेगी, उसके अंदर विद्या बुद्धि का विकास होगा और आपको भी अच्छा लगेगा कि हमारे घर के अंदर धर्म की परिपाटी आगे के लिए चल रही है। तो आप सब लोग स्वयं गौतम गणधर वाणी भी पढ़ें और ये ज्ञानामृत के माध्यम से जो भगवान।